देश दुनिया के सबसे बड़े धार्मिक आयोजन माघ मेले का Prayagraj में होता है। हर वर्ष की तरह इस बार भी माघ मेला का आयोजन बड़े ही दिव्य और भव्य तरीके से शुरुआत होने वाली है, जिसको लेके आप देख सकते हैं तैयारियां पूरी जोरों से चल रही है, अंतिम चरण पे है। हमारे साथ अयोध्या से आए संत जो हमारे साथ जुड़ेंगे, सीधे हम उनसे बातचीत करते हैं कि महाराज जी इस बार महाराज जी आप अयोध्या से ताल्लुक़ रखते हैं, आप अयोध्या में रहते हैं, अयोध्या से आप Prayagraj पधारे हैं और राम मंदिर का निर्माण हो रहा है और माघ मेले में भी राम मंदिर को लेकर प्रचार प्रसार एक होगा संतों का कि राम रामलला का मंदिर बन रहा है, एक पर्यटन का संदेश क्या कहना चाहेंगे आप?
सहयोग रहे। रामलला का भव्य एवं सुंदर मंदिर माननीय योगी जी के द्वारा, मोदी जी के द्वारा हो रहा है और हमारे पूरे भारत का जितना भी भारतवासी है सभी इससे प्रसन्न हैं। एक प्रसन्न होता है और राम मंदिर के बनने से अति प्रसन्न है सभी लोग। और पुनः भी माननीय हमारे योगी जी उस सीट पर सभी लोग विराजमान देखना चाहते हैं।
फिर से मुख्यमंत्री, मतलब
पुनः मुख्यमंत्री बनेंगे, इसमें संशय नहीं है, बनेंगे, इसमें कोई संशय नहीं है।
संत समाज उनके साथ है,
अब पूरा भारत सब उनके साथ है, संत समाज तो है ही, लेकिन सभी सभी जितने धर्मानुरागी हैं, धर्म प्रेमी हैं, वो सभी लोग।
अच्छा, माघ मेले में संतों का ये एक वैचारिक जो बैठक होगी कि क्योंकि देखिए एक संयोग ही माने कि माघ मेले का आयोजन हो रहा है, जो धार्मिक सबसे बड़ा आयोजन होता है हर साल Prayagraj में ही होता है, इसके अलावा कहीं नहीं होता है। तो चुनाव भी नज़दीक है विधानसभा, और संत एक साथ एक मंच पे एक जगह एक पूरी छोटी सी दुनिया में बैठने वाले हैं, रोज़ मुलाकात होगी। तो क्या संत यहाँ भी निर्णय लेंगे कि उत्तर प्रदेश में फिर से किसके सिर पे ताज सजे?
नहीं नहीं, संतों का निर्णय तो पहले से ही है। जो राम का है वो हमारे काम का है, जो राम का नहीं वो हमारे काम का नहीं। तो संतों का निर्णय आज से ही नहीं है, तो पहले से ही है। संत तो यही चाहते हैं जो धर्म की स्थापना करेगा वही हमारा होगा और उसी के हम होंगे। तो जो धर्म की स्थापना कर रहे हैं उन्हीं के संत में संत ही नहीं है, हमारे पूरे भारत के समस्त भारतवासी और उत्तर प्रदेश के हमारे समस्त प्रदेशवासी हैं, उन्हीं के साथ में।
अच्छा, लगातार अखिलेश यादव भी कहीं ना कहीं एक ऐलान कर रहे हैं, एक जाल फेंक रहे हैं चुनावी।
जी।
उन्होंने भी सनातन धर्म के प्रति कई ऐसे बयान दिए हैं। उन्होंने अभी हाल में ही बोल दिया कि अगर हमारी सरकार बनी तो मथुरा में कृष्ण जी की बहुत बड़ी दिव्य और भव्य मंदिर बनेगी पूरे विश्व लेवल पटल पे। तो अखिलेश यादव भी कहीं ना कहीं एक दावा करते नजर आते हैं संतों को लेकर, मंदिर निर्माण हो चाहे जो, तो क्या संतों का रुख मुड़ेगा अखिलेश की तरफ?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो हमारे लिए सभी बराबर हैं। लेकिन देखिए, जिसने जो काम किया है, हम तो ये कहते हैं कि एक बेट एक पिता के पांच पुत्र हैं, पिता उसी को अपना उत्तराधिकारी बनाता है जो उस पिता के अनुकूल काम करता है। तो हम तो यही जानते हैं जो पिता को प्रिय हैं वही उस वही मालिक होता है, उसी को उत्तराधिकारी बनाते हैं।
तो योगी जी फिर से आने वाले
अब योगी जी आने वाले नहीं, वो तो हैं।
हैं। अयोध्या में लगातार इनका दौरा होता रहता है, अयोध्या से भी ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा Prayagraj की धरती श्रृंगवेरपुर से ही हनुमानगढ़ी के संत हैं, जिन्होंने यह निश्चित रूप से यह बातें कह दी है कि विधानसभा चुनाव नज़दीक है और इस दौरान माघ मेले का आयोजन हो रहा है और ये एक माघ मेला ऐसा होता है जहाँ पे संतों संतों का एक जन संत अलग अलग प्रांत से संत आते हैं और यहाँ पे बैठते हैं। माघ मेला में पूरा एक दर्शन, पूजा अर्चना सारी चीज़ विधि विधान से करते हैं। इसके अलावा विधानसभा चुनाव नज़दीक है और संतों कहीं ना कहीं एक साथ हो रहे हैं और फिर से योगी जी की मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश का बनाने की एक रणनीति माघ मेले से शुरू करेंगे। Patrika Uttar Pradesh से सुमित यादव।